आप सबको नमस्कार और आप सबको स्वागत है मेरा YouTube channel first exam booster में। आज मैं cytology का दूसरा वीडियो लेके आया हूँ, जो कि कोई भी टीचर एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वो सेंट्रल लेवल हो या कोई भी स्टेट का स्टेट लेवल टीचर एग्जाम हो। लेकिन ये जो वीडियो का मेन सिलेबस है जो osstet से लाया हूँ, मतलब osstet के बराबर है ये आज का मेरा वीडियो का सिलेबस। पर मैं जितना भी वीडियो बन रहा है, पहला वीडियो बना था cytology का, दूसरा वीडियो बन रहा है cytology का ही, तो पूरा का पूरा सेम सिलेबस है osstet का, ठीक है। तो फिर चलते हैं हम हमारे क्वेश्चन डिस्कशन की ओर। देखिए पहला सवाल है, which type of cell division is suitable for haploid cell। मतलब जो हैप्लॉइड सेल फॉर्मेशन होने के लिए जो सेल डिवीजन होता है, जिस तरह का सेल डिवीजन होता है, तो उस तरह का सेल डिवीजन को क्या बोला जाता है, कौन सा सेल डिवीजन से हैप्लॉइड सेल बनता है। देखिए मैंने कल और पहले वीडियो में बताया था कि सेल डिवीजन दो तरह का होता है, उस, एक तो माइटो, ठीक है, और दूसरा मियोसिस, और एक है एमाइटोसिस, ठीक है। तीन तरह का सेल डिवीजन है। तो ये जो सेल डिवीजन होता है हैप्लॉइड सेल फॉर्मेशन होता है मियोसिस सेल डिवीजन से, मियोसिस सेल डिवीजन से हैप्लॉइड सेल फॉर्मेशन होता है। जो हैप्लॉइड सेल क्या है ना, देखिए जनरली हमारा बॉडी में two N number of chromosome होता है, इसको डिप्लॉइड सेल बोला जाता है, डिप्लॉइड सेल बोला जाता है। लेकिन जब ऐसी diploid cell meiosis cell division से टूट के एन एन नंबर का क्रोमोसोम फॉर्मेशन करता है, मतलब यहाँ पे टू एन मतलब ट्वेंटी थ्री पेयर, लेकिन यहाँ पे क्या होता है सिर्फ ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम होता है, ठीक है, एन एन नंबर में हैप्लॉइड सेल में, ठीक है। और ये हैप्लॉइड सेल किससे बनता है ना, मियोसिस सेल डिवीजन से बनता है। Next, which type of cell division found in germ cell. जो जर्म सेल होता है उस, उस जर्म सेल किस तरह का सेल डिवीजन से जर्म सेल फॉर्मेशन होता है। देखिए वो भी जर्म सेल होता है हैप्लॉइड सेल का। हैप्लॉइड सेल, जर्म सेल को क्या बोला जाता है, हैप्लॉइड सेल। और हैप्लॉइड सेल किससे बनता है, मियोसिस सेल डिवीजन से बनता है। और देखिए जो मियोसिस आया है, मियोसिस क्या है ना, इस एक सेल डिवीजन है। मियोसिस में जैसे माइटोसिस में एक फेज में ही हो जाता है, प्रोफेज, मेटाफेज, अनाफेज, ये सारा का सारा जाता है कैरियोकाइनेसिस के अंडर में, और बाद में होता है साइटोकाइनेसिस, मतलब डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म, साइटोकाइनेसिस। तो यहाँ पे क्या होता है ना, मियोसिस दो फेज में होता है। पहले होता है मियोसिस वन फेज और मियोसिस टू फेज। यहाँ पे देखिए ये मियोसिस वन फेज, ये meiosis two phase. Meiosis one phase में प्रोफेज होता है, मेटाफेज, अनाफेज, टेलोफेज। इसमें भी प्रोफेज टू, मेटाफेज टू, एनाफेज टू और टेलोफेज टू। और यहाँ पे जो इससे जो मियोसिस में जो सबसे बड़ा जो फेज है, कौन सा फेज है ना, प्रोफेज वन। प्रोफेज वन सबसे बड़ा है क्योंकि इसका पांच सब फेज है, लेप्टोटिन, जाइगोटिन, पाचिटिन, डिप्लोटिन, डायकाइनेसिस। ये जो पांच सब फेज है, इस पांच सब फेज होने के वजह से सबसे बड़ा माना जाता है किसको, प्रोफेज वन को, ठीक है। यहाँ पे देखिए प्रोफेज वन के बारे में कुछ बताया गया है। देखिए लेप्टोटिन प्रोफेज वन का पांच जो सब फेज है, कितना सब फेज है, पांच सब फेज है। तो पहला है लेप्टोटिन, दूसरा जाइगोटिन, पाचिटिन, डिप्लोटिन और डायकाइनेसिस बाद में है नेक्स्ट स्लाइड में। लेप्टोटिन देखिए, the chromosome become gradually visible under the light microscope. क्या होता है ना, पहले क्या होता है जो सेल डिवीजन में पहले कैरियोकाइनेसिस होता है, बाद में साइटोकाइनेसिस होता है। कैरियोकाइनेसिस में क्या होता है ना, डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस होता है। डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस होने के लिए क्या होता है ना, जो न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमोसोमल मटेरियल है वो क्या होता है ना, वो कंडेंस होकर विजिबल होना शुरू होता है। कंडेंस होकर विजिबल होने के शुरू होता है कौन सा फेज में, प्रोफेज वन का लेप्टोटिन में। उसके बाद जाइगोटिन में क्या होता है ना, जो कंडेंस होने के बाद क्या होता है, जो तेईस पेयर ऑफ क्रोमोसोम होता है उसमें सेम तरह का क्रोमोसोम होता है। जो सेम तरह का क्रोमोसोम को होमोलोगस क्रोमोसोम बोला जाता है और होमोलोगस क्रोमोसोम का पेयरिंग को ही क्या बोला जाता है, पेयरिंग होने से सिनेप्सिस होता है। मतलब एक क्रोमोसोम दूसरे क्रोमोसोम को टच करता है, ऐसे इसे ही बोला जाता है, क्या बोला जाता है इसको, सिनेप्सिस बोला जाता है। Such paired chromosome are called homologous. जो दो एक जो एक तरह का क्रोमोसोम, जो, जो एक क्रोमोसोम ऐसे मदर से, एक क्रोमोसोम ऐसे फादर से, तो दोनों को पास से सेम तरह का क्रोमोसोम आया है और उसी सेम तरह का क्रोमोसोम का जब क्रॉसिंग होता है या जो पेयरिंग होता है तो उसे सिनेप्सिस बोलते हैं, उसी पेयरिंग को सिनेप्सिस बोलते हैं। और इसी तरह का क्रोमोसोम को जो सेम तरह का क्रोमोसोम का पेयरिंग होने को क्या बोला जाता है ना, होमोलोगस क्रोमोसोम। होमो और लोगस का मतलब सेम तरह का होता है chromosome. Chromosome synapsis is accompanied by the formation of complex structure called synaptonemal complex. देखिए क्या होता है ना, सिनेप्सिस फॉर्मेशन होने के बाद क्या होता है ना, वो सिनेप्सिस हो, यहाँ प्यार होता है, प्यार होने के बाद क्या होता है, इनका अंदर एक स्ट्रक्चर, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर फॉर्मेशन हो जाता है, क्योंकि यहाँ के यहाँ पे क्या है, रिकॉम्बिनेशन होने के लिए, क्रॉसिंग ओवर होने के लिए और ट्रांसफर होने के लिए जो स्ट्रक्चर बनता है उसे क्या बोला जाता है, सिनेप्टोनोमियल कॉम्प्लेक्स। मतलब ट्रांसफर होने के लिए कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर फॉर्मेशन होता है जहाँ पे टच किया जाए, और जो जगह पे टच किया जाता है उसे काइज्मा बोला जाता है।
काइज्मा बोला जाता है। The complex formed by a pair of synapsed homologous chromosome is called bivalent और टेट्रेड। बाइवेलेंट और टेट्रेड बोला जाता है। जो होमोलोगस क्रोमोसोम बनता है, ये देखिए, ये one pair of chromatid, two pair of three pair, four pair, यहाँ पे total four pair of chromatid है, इसलिए इसको बाइवेलेंट और टेट्रेड बोला जाता है। किसको ना, होमोलोगस क्रोमोसोम का पेयरिंग को बाइवेलेंट और टेट्रेड बोला जाता है। देखिए यहाँ पे है दो होमोलोगस क्रोमोसोम, ये मानिए मे, मेल से मम्मी से आया हुआ क्रोमोसोम आपका पास है, ये पापा से फादर से आया हुआ क्रोमोसोम आपका पास है। तो ये दोनों का दोनों मानिए सेक्स क्रोमोसोम है, ठीक है। तो ये जो सेम तरह का क्रोमोसोम होने के लिए इसको बोला जाता है होमोलोगस क्रोमोसोम। होमोलोगस क्रोमोसोम देखिए ऊपर टच हुआ है, नीचे भी टच हो जाता है कहीं कहीं पे, और थोड़ी देर बाद हो जाएगा, मतलब इस प्रोसेस से थोड़ी देर बाद पहले ऊपर या पहले नीचे, बाद में दोनों साइड में टच हो जाता है, उसे सिनाप्सिस बोला जाता है। सिनाप्सिस से टच होके क्या होता है ना, एक इसमें एक सिनाप्टोनोमियल कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर के फॉर्म होता है ना, इनका अंदर क्या होता है, ट्रांसपोर्ट होता है, ट्रांसफर होता है। क्या होता है ना, इनका जो कुछ पार्ट टूट के इससे प्यार हो जाता है, इससे प्यार, और इनका कुछ पार्ट टूट के इससे प्यार हो जाता है। अगर नीचे भी ये जॉइंट होता तो नीचे भी सेम काम होता है, इसका कुछ हिस्सा यहाँ पे, इसका कुछ हिस्सा यहाँ पे ट्रांसफर हो जाता है, इसे ही बोला जाता है क्रॉसिंग ओवर। और सिनेप्सिस क्या, पेयरिंग होने को सिनेप्सिस बोला जाता है। यहाँ पे देखिए सिनाप्टोनोमियल कॉम्प्लेक्स कैसे है ना, जो सेम तरह का क्रोमोसोम मिलके रहने को, मिल जाने के लिए ट्रांसफर, यहाँ पे ट्रांसफर हो रहा है, या ट्रांसफर के कुछ फाइबर ट्रांसफर सिनाप्टोनोमियल कॉम्प्लेक्स से है। तो काइनेटोकोर्स, काइनेटोकोर्स कौन कौन किसे बोला जाए ना, जो क्रोमोसोम का बीच में सेंट्रोमियर का साइड में जो रहता है जगह जहाँ पे कि स्पिंडल फाइबर अटैच होकर इसको खींचता रहता है, कहाँ पे, अपोजिट पोल की तरफ, उसे बोला जाए काइनेटोकोर्स। सेंट्रोमियर मतलब जो क्रॉसिंग हुआ है, जो इस तरह से जहाँ पे दो क्रोमोसोम मिलता है इसी एरिया को सेंट्रोमियर बोला जाता है। और सेम तरह का क्रोमोसोम होने के लिए इसको होमोलोगस क्रोमोसोम बोला जाता है। और सिस्टर क्रोमेटिड मतलब सेम तरह का क्रोमेटिड, एक ही क्रोमोसोम का दो क्रोमेटिड को सिस्टर क्रोमेटिड बोला जाता है। नेक्स्ट देखिए ये तो है होमोलोगस क्रोमोसोम। बाइवेलेंट, बाइवेलेंट क्या होता है ना, फोर पेयर ऑफ टेट्रेड को जो क्रोमेटिड को बाइवेलेंट बोला जाता है। और जिस जगह पे ये लोग क्रॉस होते हैं उसको क्या बोला जाता है, काइज्मा बोला जाता है। और जहाँ से इन लोगों का क्रॉसिंग ओवर होता है और ट्रांसफर होता है उसी जगह को बाई काइज्मा बोला जाता है। ये देखिए यहाँ पे ट्रांसफर हुआ है ये दोनों में। नेक्स्ट देखिए बाइवेलेंट इन मियोसिस और बाइवेलेंट मियोसिस में क्या बोला जाता है, थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था, टेट्रेड बोला जाता है।
मियोसिस में जो बाइवेलेंट होता है उनको क्या बोला जाता है ना, टेट्रोड, टेट्रेड बोला जाता है। पाचिटिन जो जाइगोट, लेप्टोटिन जाइगोटिन होता है, उसके बाद क्या होता है ना, पाचिटिन, डिप्लोटिन और नेक्स्ट हो, होता है डायकाइनेसिस। तो देखिए थोड़ा सा पाचिटिन के बारे में पढ़ते हैं। पाचिटिन होता क्या है ना, प्रोफेस का जो फाइव फेज है इसका थर्ड प्रोफेस का जो फाइव सब फेज है उसका थर्ड नंबर ऑप्शन में क्या है ना, पाचिटिन और third number sub phase pachytene. During this stage bivalent chromosome now clearly appears as tetrad. क्या होता है ना, इस फेज में बाइवेलेंट क्रोमोसोम क्लियरली अपीयर होना शुरू हो जाता है टेट्रेड फॉर्म में। नेक्स्ट क्या होता है, this stage is characterized by the appearance of recombination nodule. Recombination nodules क्या होता है ना, जो ट्रांसफर होके चला जाता है उसी को ही रिकॉम्बिनेशन नोडुल्स बोला जाता है। Recombination between homologous chromosome is completed by the end of pachytene. इसी एंड में क्या होता है ना, क्रॉसिंग ओवर और ट्रांसफॉर्मेशन और रिकॉम्बिनेशन होना कंप्लीट हो जाता है। Diplotene, diplotene is recognized by the dissolution of the synaptonemal complex. क्या होता है ना, जो यहाँ पे डिसोल्यूशन मतलब डिप्लोटिन फेज में जो सिनाप्टोनोमियल कॉम्प्लेक्स का जो ट्रांसफर हो जाना कंप्लीट हो जाता है। And the tendency of recombinant homologous chromosome of the bivalent to separate from each other except the site of crossover. क्या होता है ना, सिर्फ क्रॉसओवर को छोड़ के बाकी जगह से क्या है ना, ये लोग सेपरेट, जो क्रोमोसोम सेपरेट होना शुरू हो जाता है। They accept this accept structure are called chiasmata. क्या होता है ना, जिस जगह पे सिनाप्सिस फॉर्मेशन के लिए क्रॉसिंग होता है इसी को, इसी जगह को क्या बोला जाता है, काइज्मा और काइज्माटा बोला जाता है। Recombinant of nodules are found during which of the following. देखिए रिकॉम्बिनेंट कौन सा फेज में होता है, देखिए प्रोफेज वन का रिकॉम्बिनेशन कौन सा है, प्रोफेज वन का पाचिटिन में होता है, कौन सा रिकॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो पाचिटिन है, पाचिटिन में यहाँ पे क्या होता है, the stage characterized by the appearance of recombination nodules और रिकॉम्बिनेशन इसी पाचिटिन में ही होता है प्रोफेज वन का क्या होता है ना रिकॉम्बिनेंट। नेक्स्ट देखिए synaptonemal complex is form during, कौन सा फेज में सिनाप्टोनोमियल कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन होता है। अब देखिए सिनाप्टोनोमिकल कॉम्प्लेक्स कौन सा स्टेज में फॉर्मेशन होता है, जो डिप्लोटिन होता है is recognized by the dissolution of the synaptonemal complex, dissolution होता है यहाँ पे। यहाँ पे देखिए जाइगोटिन में क्या होता है ना, सिनाप्टोनोमियल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन शुरू हो जाता है। कौन सा फेज में ना, जाइगोटिन। यहाँ पे लिखा है क्या है ना, Synaptonemal complex form during meiosis. हम जो पढ़ रहे हैं जनरली ये ज़्यादातर सवाल मियोसिस का है, मियोसिस के में ही होता है। तो कौन सा फेज में? मियोसिस का प्रोफेज वन का जाइगोटिन फेज में क्या होता है ना, सिनोप्टोनोमिकल कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट देखिए डायकाइनेसिस। डायकाइनेसिस क्या होता है? This is marked by the terminalization of chiasmata. क्या ये डायकाइनेसिस में क्या होता है ना, जो काइज्मा का एंड होना शुरू होता है, वो अलग होना, सेपरेट होना शुरू हो जाता है। During this phase, the chromosome are fully condensed and the meiotic spindle is assembled to prepare the homologous chromosome for separation. क्या होता है ना, इसी फेज में डायकाइनेसिस प्रोफेज वन का डायकाइनेसिस फेज में ये लोग सेपरेशन होना शुरू हो जाता है। न्यूक्लियोलस डिसअपियर, क्या होता है ना, न्यूक्लियोलस न्यूक्लियस डिसअपियर होना चाहिए, न्यूक्लियस एनवेलप भी टूट के बिखरना शुरू हो जाता है, जो इस तरह से रहता है पहले। तो न्यूक्लियस से डिवीजन होने के लिए ये, ये थोड़ा सा इस तरह का एक न्यूक्लियस ये एनवेलप फॉर्मेशन हो जाता है। बाद में ये भी गायब होके क्रोमोसोम बीच में तैरता रहता है, ठीक है, सेल के बीच में, क्योंकि तैरेगा तो पहले जो मेटा मियोसिस ऑन फेज में ये क्या होगा ना, न्यूक्लियस का डिवीजन हो जाएगा पूरा। बाद में मियोसिस टू में क्या होगा ना, साइटोप्लाज्म का डिवीजन हो जाएगा। देखिए प्रोफेज इज लॉन्गर इन, जो प्रोफेज है कौन सा फेज में सबसे लंबा होता है ना, देखिए प्रोफेज मियोसिस में सबसे लंबा होता है, क्योंकि प्रोफेज ही मियोसिस में कितना फेज सब फेज है इसका, पांच सब फेज है। नेक्स्ट देखिए meiosis is evolution is significant because it results in, जो मियोसिस होता है इवोल्यूशनरी मतलब विकास के दिक से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों ना, मियोसिस से जब क्या होता है ना, क्रॉसिंग सिनाप्स फॉर्मेशन होता है, सिनाप्सिस फॉर्मेशन होने से क्या होता है, क्रॉसिंग ओवर हो जाए, क्रॉसिंग ओवर से क्या होता है ना, जो जेनेटिक जो नेचर है कैरेक्टरिस्टिक को ट्रांसफर होता है एक दूसरे को, ट्रांसफर होने से क्या होता है उनका इवोल्यूशन होता है और वो लोग बहुत नॉलेजेबल होते हैं और दोनों का नॉलेज ट्रांसफर हो जाता है उस पर्सन में, उस क्रोमोसोम में। इसलिए क्या बोला जाता है ना, ये रिकॉम्बिनेशन हो जाए। Meiosis is evolutionary significant because it result in recombination. देखिए सिनाप्सिस फॉर्मेशन हुआ है, उसके बाद ये ट्रांसफर हुआ है, रिकॉम्बिनेशन कंप्लीट हो गया है, ठीक है। Next synapsis occurs between, synapsis किसके बीच में होता है ना, सिनाप्सिस होता है टू होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में, जो दो एक सेम तरह का क्रोमोसोम होता है उनका बीच में क्या होता है ना, सिनाप्सिस होता है। नेक्स्ट है which type of chromosome will appear L shaped during anaphase. जो अनाफेज होता है उसमें कौन सा क्रोमोसोम एल शेप में फॉर्मेशन होता है। देखिए सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम कैसा होता है ना, एल सेल का होता है, ठीक है। और मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम कैसा होता है ना, वी शेप का होता है।
और टेलोसेंट्रिक एक्रोसेंट्रिक, टेलोसेंट्रिक तो सीधा होता है, एक्रोसेंट्रिक थोड़ा सा निकला है, एल से थोड़ा सा छोटा होता है, लेकिन सब मेटासेंट्रिक थोड़ा सा बड़ा होता है। यहाँ पे देखिए metacentric, sub metacentric, acrocentric, telocentric types of chromosome generally चार तरह का होता है, ठीक है। ये लोग सेंट्रोमियर को ही से ही ये शेप होना शुरू करते हैं, सेंट्रोमियर से और एक क्रोमेटिड निकल के शेप शुरू करता है। कैसे? ये टेलो टेलोसेंट्रिक है, इसमें थोड़ा सा सेंट्रोमियर में थोड़ा सा निकले एक्रोसेंट्रिक और थोड़ा बढ़ जाए एल की तरह पूरा हो जाए तो सब मेटासेंट्रिक, और भी की तरह हो जाए तो मेटासेंट्रिक। नेक्स्ट देखिए which division maintains genetic similarity, जो कौन सा डिवीजन में जेनेटिक जेनेटिक मतलब जीन में क्या होता है ना, two N number of chromosome होता है, क्रोमोसोम होता है। तो इसी टू एन नंबर का क्रोमोसोम कौन सा डिवीजन में कंटिन्यू करता है ना, जो माइटोसिस सेल डिवीजन है, माइटोसिस सेल डिवीजन में जेनेटिक सिमिलरिटी कंटिन्यू करता है, क्योंकि ये माइटोसिस सेल डिवीजन में टू एन नंबर का क्रोमोसोम रहता है। लेकिन मियोसिस में क्या होता है ना, टू एन टू फेज में डिवाइड होकर मियोसिस वन मियोसिस टू में डिवाइड होकर एन एन नंबर का क्रोमोसोम फॉर्मेशन करते हैं। नेक्स्ट देखिए cell division is blue, cell division in blue green algae is similar to that in, जो सेल डिवीजन होता है ब्लू ग्रीन एल्जी में किससे सिमिलर है? देखिए ये जो पहली बात ब्लू ग्रीन एल्जी क्या होता है ना, मोनेरा कैटेगरी का होते हैं। मोनेरा में जनरली बैक्टीरिया, ज्यादातर बैक्टीरिया होते हैं और यूनिसेलुलर होता है। और ब्लू ग्रीन एल्जी को और क्या बोला जाता है, सियानोबैक्टीरिया, सियानोबैक्टीरिया। इसलिए क्या होता है ना, इसका ऑप्शन आंसर क्या होगा ना, बैक्टीरिया होगा। किससे से बराबर होता है इस ब्लू ग्रीन एल्जी का सेल डिवीजन ना, बैक्टीरिया के साथ बराबर, क्योंकि ये एक सियानोबैक्टीरिया होता है और मोनेरा कैटेगरी का होता है, किंगडम का होता है। Gap between meiosis one and two is called, जो दो मियोसिस, जो मियोसिस का जो सेल डिवीजन दो तरह का होता है, एक मियोसिस वन मियोसिस टू होता है। जो मियोसिस वन में जो गैप रहता है सेल मियोसिस वन से मियोसिस टू के अंदर जो गैप होता है उसको क्या बोला जाता है, इंटरकाइनेसिस बोला जाता है। The stage between the two meiotic division is called interkinesis. मतलब जो मियोसिस का जो सेल डिवीजन होता है, पहले मियोसिस ऑन हो जाता है, ऑन में क्या क्या होता है, प्रोफेज होता है, प्रोफेज में पांच स्टेज होता है, प्रोफेज के बाद मेटाफेज, अनाफेज, टेलोफेज होता है, टेलोफेज के बाद शुरू हो जाता है मियोसिस, मियोसिस टू। जो इसी अंदर जो गैप थोड़ा सा रहता है उसे ही बोला जाता है इंटरकाइनेसिस।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, each chromosome composed of one chromatid in, जो हर एक क्रोमोसोम क्या एक क्रोमाटिन से कंपोज होता है। कब ना, जब अनाफेज टू होता है तब क्या होता है ना, हर एक क्रोमोसोम एक क्रोमाटिन से बना होता है। देखिए prophase two, metaphase two, anaphase two. Anaphase two में क्या होता है, यहाँ पे सब में टू क्रोमाटिड है, यहाँ पे ऑन क्रोमाटिड है क्योंकि ये पोल की तरह खींच रहा है तो इसलिए डिवाइड होके ऑन क्रोमाटिड हो गया है इसमें। Chiasmata are formed as a result of, जो काइज्मा और काइज्माटा किसका फॉर्म, किससे फॉर्मेशन होता है, देखिए exchange of parts of paired homologous chromosome. जो यही ऑप्शन हमने पहले भी पढ़े थे, इसका आंसर पहले भी पढ़ चुका हूँ हम, पढ़ चुके हैं हम। Exchange of parts of paired homologous chromosome, जो पेयर्ड होमोलोगस क्रोमोसोम उनका एक पार्ट का ट्रांसफर होने का, एक्सचेंज होने से ही क्या बनता है ना, काइज्मा बनता है। जिस एरिया से ट्रांसफर होता है उस एरिया को काइज्मा बोला जाता है। देखिए होमोलोगस क्रोमोसोम यहाँ पर ट्रांसफर हो रहा है, क्रॉसिंग हुआ है, तो इसे बोला जाए काइस्मा, और इसको क्या बाइवेलेंट और टेट्रेड बोला जाता है इस पेयरिंग को, और डॉटर क्रोमोसोम इस तरह से डिवाइड हो जाते हैं। नेक्स्ट is in plants active mitosis occurs in, देखिए जो प्लांट होता है उसमें एक्टिव माइटोसिस कहाँ पे होता है ना, देखिए एक्टिव माइटोसिस, माइटोसिस क्या होता है ना, इंटरफेज होता है। ठीक है, इंटरफेज, और इंटरफेज में क्या होता है ना, सेल रेस्ट करता है कि और सेल प्रिपेयर होता है सेल डिवीजन के लिए, और यहाँ पे सेल डिवीजन बहुत कम होता है क्योंकि इंटरफेज का मतलब जो सेल डिवीजन फेज नहीं होता है उसे इंटरफेज बोला है। सेल डिवीजन फेज कौन सा है, एम फेज, माइटोसिस और मियोसिस। तो ये काम कहाँ पे होता है ना, कैम्बियम में होता है, कैम्बियम में होता है, एक्टिव माइटोसिस होता है कैम्बियम में। यहाँ पे देखिए जो बार्क है, एक प्लांट का जो बार्क है इसमें क्या होता है ना, बहुत कम सेल डिवीजन होता है, और ये क्या होता है, एक बार्क अगर एक बार हो जाए तो वो सालों साल रहता है रेस्ट किंग फेज में, रेस्ट कंडीशन में, तो उसे क्या बोला जाए, कैम्बियम लेयर बोला जाता है। और यही होता है क्या, एक्टिव माइटोसिस फेज और एक्टिव माइटोसिस सेल डिवीजन यहीं भी होता है। नेक्स्ट है replication of DNA in meiosis occurs during, जो रेप्लिकेशन होता है डीएनए का किस किस फेज में होता है मियोसिस में। देखिए जो रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए होता है, पहली बात क्या होता है, एस फेज में होता है, दूसरा जाइगोटिन फेज में, मतलब एक मियोसिस सेल डिवीजन में, याद रखिएगा एक मियोसिस सेल डिवीजन में डीएनए रेप्लिकेशन कब होता है, एक तो एस फेज में होता है डीएनए रेप्लिकेशन इंटरफेज का, दूसरा मियोसिस में जाइगोटिन में, मियोस जो मियोसिस ऑन का प्रोफेस का जाइगोटिन फेज में डीएनए रेप्लिकेशन होता है, मतलब दो टाइम सेल डिवीजन होता है मियोसिस में, सॉरी सेल डिवीजन नहीं डीएनए रेप्लिकेशन होता है।
तो आज का वीडियो में हमारा इतना ही था। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो please like share and subscribe करिए। Thanks for watching.